नमस्ते मैं हूँ देव आपका Music Instructor, जैसा कि आप देख सकते हैं, इस वक्त मैं हूँ Next Level Music Institute में, WhatsApp नमबर, Description Box के अंदर है. Last time हमने डिस्केस किया था Instagram पे कि कौन-कौन सी बुक्स मैं recommend करता हूँ Mixing Engineers को, Mastering Engineers को, और Music Producers को. Start करते हैं with the first one. सबसे पहले है MixingAudio.com की Mixing Audio. खास बात क्या है, जिस तरह से इनोंने डिटेल में समझाया है, खासकर पैनिंग की बात करें और Mixing Console की. ये दो टापिक्स बहुत ही डिटेल में, बहुत ही फाइन तरीके से समझाये गए हैं, मैं recommend करूँगा, definitely. चेक आउट कीजिए, Google पे सर्च कीजिएगा, MixingAudio by MixingAudio.com Next book, जो मैं recommend करता हूँ, वो है The Ultimate Studio One Pro Book. क्या बात है? By Doru. सबसे अची बात क्या है? एक, दो, तीन. जब मैं third number पे जाता हूँ, तो यहाँ पे book review किसने की है? उसके बारे में भी detail दी गई है, जो की है, वा, क्या बात है? Dev Next Level. तो यहाँ पे, मेरे बारे में लिखा भी गया है, Dev Next Level, Music Producer, Born and Raised in भारत, not India. वा, बहुत उसी बात है. जो भी लोग Studio One यूज़ करते हैं, या जिनोंने 40 lectures का मेरा पूरा course देख रखा है Studio One का, उन्हें मैं definitely रेक्मेंट करूँगा, Ultimate Studio One Pro Book, Amazon या Google पे आप सर्च करेंगे, तो definitely मिल जाएए. Next book जो मैं आपको रेक्मेंट करूँगा, वो है, Bobby Osinski की Mixing Engineers Handbook. एक बहुत ही जबरदस डिजिटल और अनलोग का समावेश है, कहीं भी कोई भी पेज खोल लीजिए, मैं FHL 670 की बात कर रहा हूँ, SSL Mixed Bus Compressor की बात कर रहा हूँ, तो plug-in किस तरह से हैं, hardware किस तरह से हैं, कैसे use करना है, बहुत सारे real live example इन्होंने यहाँ पर दिये हैं, बहुत ही practical examples दे रखे हैं, सीखने के लिए ultimate book है. Next book जो मैं recommend करूँगा, वो है, Mastering Audio by Bob Katz. Graphical Representation के साथ, इन्होंने काफी चीज़ें बहुत detail में बताई हैं, एक एक चीज़, dual pass, frequency, domain के इस तरह से हम क्या-क्या use करते हैं, linear phase EQ, इसने बहुत ही detail में समझाया है, जितने भी mastering engineer हैं, definitely मैं उन्हें recommend करूँगा, यह book. और finally जो मैं recommend करूँगा, वो है, Internal Mixing by Pro Workshops. अगर आप loudness war में believe करते हैं, कि मेरा गाना loud क्यों नहीं, upload होने के बाद loud क्यों नहीं है, या वैसी किसी को भेचता हूँ, उसका गाना मुझसे loud क्यों है, उस engineer का मुझसे loud क्यों है, एक एक चीज़, बहुत ही detail में इसके अंदर पे या YouTube comment पे कि मैं कौन-कौन से books recommend करता हूँ, mixing engineers को, mastering engineers को, music producers को, sound designers को, आज हमने वो discuss कर लिया है, आशा करता हूँ, आपको कुछ सीखने को मिला होगा, like कीजिए, share कीजिए, subscribe कीजिए, और जो कुछ भी करते हैं, वो सब कीजिए, मिलते हैं किसी all action में, तब तक के लिए, Dave Next Level, signing out. Namaste.